प्रेमिका से बात करने पर गुसाए दोस्त ने की अपने ही दोस्त की हत्या नवे मुंबई पोलीस को महापे शील फाटा के पास रोड पर एक अग्यात व्यक्ति का शौव मिला जिसके बाद तलोजा पोलीस स्टेशन में हत्या का मामला दर्ज कर पोलीस ने तैकिकार शुरू की तो पता चला कि तिलक नगर में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी जिसके बाद पोलीस की कड़ी परताल के बाद पता चला कि आरोपी और मुलतक एक ही बेकरी में काम करते थे जहां दोनों की दोस्ती हुई थी आरोपी ने मुलतक को अपनी प्रेमिका से गाओं में बात कराई थी जिसके बाद मुलतक ने आरोपी के मुबाइल से लड़की का नमबर चोरी से ले लिया और लगातार आरोपी की प्रेमिका से बात करने लगा जब इस बात की भना का आरोपी को लगी तो गुसा है आरोपी ने मुर्तक को डोंबी वाली ले जाने के बहाने से रिक्षा में बिठा कर महापे की तरफ ले गया जहां आरोपी ने मौका पा कर मुर्तक को मौत के घाट उतार गया पॉलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है आगे की कारेवाई जा रही है अब दोनों पूलिस सेशन तुर्विया और रबड़े माड़ी से अला अपिसर्स वहां गए बॉडी का निरिक्षन किया तो उसमें देखा गया कि उसके चेहरे पे कई वार किये होते और उसका लेप्ट साइड में चेस्ट में किसी नुकिले धारदार हात्यार से जखम किये किये ते डीप इंजूरिज थी और उसका जगह पे डेथ हुआ था इन्वेस्टिगेशन में उसका फोटो क्लीन फोटो निकाला गया वो फोटो पूरे सारे पॉलिस सेशन सोचिल मेडिया के द्वारा प्रसारित किया गया सारे सीनियर इंस्पेक्टर्स नई मूबई को उन ने उसका मिसिंग तिलक नगर पुलिस सेशन डोंबियुली में दाखी लेकर के इंफॉर्मिशन दिया था तुरंत उन्हों ने यहां इंफॉर्मिशन दिया कि यह फोटो दोनों एक सरीके है रबाड़े यमाइडिसी का टीम तुरंत डोंबियुली चला गया पता करने के ब यह दोनों दोस्त थे और एक बार यह एक्यूज ने विक्टिम के मोबाइल से अपनी गल्फ्रेंट को उत्तरकुदेश में फोन किया था उसके बाद यह फोन विक्टिम का होने की वज़े से वो लड़की और यह जो महत है वो दोनों में फेर शुरू हो गया इसका पता थोड़ा सा निर्मनश्य जगह है वहां आटो खड़ी करके उसके उपर वार किये नीचे उतर के भी उसने उसको बहुत जगह पे इंजूरी किया जगह पे डेथ होने के बाद उसको रोड के नीचे फेक दिया गया रातो रात उसी दिन रात को दोनों तीनों टीम इंफार् में भेजा गया है इसके अलावा इसका कुछ मोटी हुए क्या इसके उपर कुछ ऑफेंसिस दाखिल है क्या इसका आगे का तपास इनरा रबाये में अडेसी पूलिशन कर रहे हैं सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करना ना पूलिए